Hello everyone, welcome to all of you. Finally जितने भी कैंडिडेट है, आपको पता है आज के आर्टिकल आपने देखे होंगे, नहीं देखे हैं तो आज के आर्टिकल ज़रूर देखें और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं। मंत्री की बयान है और उसमें कहा गया है कि आपका बोर्ड भी तय कर दिया गया है, एग्जाम भी होंगे और किस प्रक्रिया द्वारा होगी, कैसे कैसे होगा, सब कुछ वहाँ पे दिया गया है। अब सिर्फ यही है कि उसका विज्ञापन जारी होना बाकी रह गया है। जैसे विज्ञापन कैंसिल होगा उधर वैकेंसी नहीं आ जाएगी। नए सिरे से आवेदन लिए जाएंगे, फिर से आपको अप्लाई करने होंगे। पहले की तरीके जो पहले की जो जिस प्रकार से आवेदन लिए गए थे उसी पैटर्न पे ही है। और इसमें जो आपका जो निःशुल्क आवेदन लिए गए थे फिर यहाँ पे निःशुल्क ही है, लेकिन आपने फॉर्म को फिलअप कराएंगे तो फिर आपको पैसा वहाँ पे तो लगेगा ही। देखिए, इसमें दो तरीके से कैंडिडेट अब बढ़ चुके हैं। काफ़ी सारे छात्रों का डिमांड ये है कि आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाए, यानी कि वैसे भी छात्र है जो 2019 जो प्रोसेस से आगे बहाली गई थी उसी पैटर्न पे नियमावली वही रहना चाहिए और उसी के आधार पर यहाँ पे बहाली पूर्ण करने की बात की गई है। कुछ छात्र ऐसे भी हैं जो ये बोल रहे हैं कि जिनका जो 2019 बहाली है उसी के पैटर्न पे इसको फॉलो करते हुए एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाए और जो जो नियमावली संशोधन किए गए हैं वो नई वैकेंसियाँ पर लागू की जाए, यानी कि जो जो आपका यहाँ पे संशोधित किए गए हैं उसमें नई विज्ञापन के साथ उसको फॉलो किया जाए, यानी कि इस पर ना फॉलो किया जाए। ऐसे भी कैंडिडेट है जो इनका स्वागत कर रहे हैं, एग्जाम बेस होना चाहिए, तो इनका भी एग्ज़ाम के फेवर में है ऐसे कैंडिडेट। ऐसे भी कैंडिडेट है जो एग्ज़ाम तो चाह रहे हैं लेकिन फिर यहाँ पे ये बाधा है कि जो पिछली बार जो अन्य वैकेंसियाँ में जो पेपर लीक होता रहा है तो उस प्रोसेस से होगा तो फिर जो है कि कैसे पारदर्शिता हो पाएगी, क्या वो सही तरीके से या जेन्युइन कैंडिडेट का सिलेक्शन हो पाएगा, यहाँ भी कन्फ्यूजन है। देखिए, एग्ज़ाम भी हो तो दिक्कत नहीं है, लेकिन सही तरीके से फेयर तरीके से एक बार में क्लियर हो जाए तो बेहतर है, अन्यथा बहाली फंसता चला जाएगा। एक बार बहाली जब एग्ज़ाम पेपर लीक होगी तो उसके बाद क्या है, फिर जो है कि चार पाँच महीने लगेंगे फिर से एग्ज़ाम कंडक्ट कराने में, या साल भर भी कभी-कभी ऐसा एग्जामिनेशन होता है लगा देता है। बीएसएससी आठ साल से चलता आ रहा था एक पेपर लीक के कारण। तो इस प्रक्रिया में जब आ ही गए हैं एग्ज़ाम लेने के पक्ष में, तो आप लोग जैसे ही यहाँ पे विज्ञप्ति आती है तो विज्ञापन में ही मेंशन कराए या जल्द ही जैसे ही विज्ञापन आता है, जैसे उसका लास्ट डेट होगा, जो आवेदन करने की जो अंतिम तिथि होगी, तो उसके जस्ट पंद्रह से एक महीने के अंदर यहाँ पे एग्जाम यदि कंडक्ट करा लेती है यहाँ पे बोर्ड, बीसीसी बोर्ड, पता है बीसीसी बोर्ड को सौंपा गया है, तो जैसे ही यदि एक महीने के अंदर यहाँ पे एग्ज़ाम कंडक्ट करा लेती है तो फिर ये सही है। और जब एग्ज़ाम हो जाएगी तो एक महीने के आसपास में फिर अगला एक महीने में आपका रिजल्ट भी आ जाएगा। तो ये प्रोसेस सही है और यदि आपका जितना जल्द एग्ज़ाम कंडक्ट करा लेती है तो बेहतर है। लेकिन काफ़ी सारे छात्र यहीं पे अड़े हुए हैं कि जो 2019 की जो प्रक्रिया थी बिल्कुल उसी पैटर्न पे फॉलो करते हुए इसको बहाली को आगे कंप्लीट कर करी जाए। तो उसके लिए क्या करना होगा, जो वैकेंसी अभी रद्द नहीं हुई है उसको रद्द ना करके नई बहाली पे लागू होगी और जो अभी आ चुके हैं उसको कंप्लीट करेगी, तब जाके अभी इस प्रोसेस पे हो पाएगी। अन्यथा जैसे ही जो अभी ऑनलाइन आवेदन लिए गए थे जैसे वो कैंसिल होती है और नई विज्ञप्ति आ जाती है तो फिर अब जो नए संशोधन आ गए हैं उस संशोधन के आधार पर ही आपका आगे का प्रोसेस होगा। तो यदि आप चाहते हैं 2019 की आधार पे हो तो इस वैकेंसी को कैंसिल नहीं कराना होगा, यानी कि कैंसिल किसी हाल में नहीं होनी चाहिए। यदि कैंसिल हो जाती है, नई वैकेंसी आ जाती है, इसको जैसे ही कैंसिल होगा इधर न्यू वैकेंसी आ जाएगी, तो आपका न्यू जो नई प्रक्रिया है उसमें एग्जाम का प्रावधान है तो आपका एग्जाम कंडक्ट होंगे। अब देखिए एग्जाम भी कंडक्ट होंगे तो काफ़ी सारे छात्र ऐसा ना हो कि वंचित रह जाए। पिछली बार जो बोर्ड को सौंपा गया था सत्रह सौ सड़सठ अमीन की, फिर उसी बोर्ड को यहाँ पे सौंपा गया है। तो यहाँ पे होगा क्या, पिछली बार किया था क्या कि सिर्फ शॉर्टलिस्टेड जो कैंडिडेट थे सत्रह सौ सड़सठ का दस या बीस गुना कैंडिडेट को यहाँ पर बुला करके एग्जाम कंडक्ट करा दिया गया था और बोला गया था मैंने एग्जाम कंडक्ट करा दिया। तो इस प्रोसेस से होगा तो काफ़ी सारे छात्र, आधा से ज़्यादा छात्र यहाँ पे वंचित हो जाएंगे, मैक्सिमम कैंडिडेट वंचित हो जाएंगे, इस रेस से पहले ही बाहर हो जाएंगे। तो इसलिए जितने भी कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन देंगे, चाहे वो तीन लाख हो या चार लाख आवेदन हो, इन सभी छात्रों का एग्जाम कंडक्ट होना चाहिए, यहाँ पे शर्त। दूसरी बात की आवेदन के एक महीने के अंदर यहाँ पे एग्जाम कंडक्ट होनी चाहिए, यदि ये शर्त है तो अच्छी है। अब देखिए जैसे यहाँ पे सत्रह सौ सड़सठ में हुआ था वैसे यहाँ पे नहीं होनी चाहिए। जितने भी कैंडिडेट आवेदन करेंगे, चाहे किसी भी पोस्ट के लिए, अमीन के लिए हो, क्लर्क के लिए हो, बंदोबस्त पदाधिकारी के लिए हो, कानूनगो के लिए हो, सभी का एग्जाम और सभी कैंडिडेट को एग्जाम होना चाहिए।
और पेपर का जो सिलेबस है उसको जो है कि नोटिफिकेशन के साथ ही यहाँ पे जारी कर दे, ताकि छात्र यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करे और इसमें लग जाए, यदि आप यहाँ पे एग्जाम पे तुले हुए हैं तो। दूसरी बात है, यदि आप पहले की तरह जो वैकेंसी आ चुकी है उसको क्लियर करके नई बहाली पे लागू करना चाहते हैं तो फिर ये जो काउंसलिंग भी शेड्यूल यहाँ पे जारी करे, अन्यथा काउंसलिंग शेड्यूल भी लगभग एक महीने हो चुके हैं, अभी तक काउंसलिंग शेड्यूल का पता नहीं चल रहा। यहाँ तो प्रोसेस का यही चल रहा है कि आपका ये कैंसिल विज्ञप्ति होने को है, लेकिन जो भी करना है जल्द करो और जितना जल्द हो सके आगे का प्रोसेस कंप्लीट करते हुए छः महीने के अंदर रिक्तियाँ फुलफिल करेगी, तभी जाकर जो है कि आपका विज्ञापन सही तरीके से क्लियर हो पाएगी, अन्यथा बहाली फंसता हुआ 2024-25 के इलेक्शन की ओर चला जाएगा। यही अपडेट था और ऑफिशियली आप लोग उसको नोटिस पढ़ सकते हैं। उम्मीद है कि आपका बहुत जल्द ही इसी माह में ही शायद आपका विज्ञप्ति जारी हो जाए नहीं, जिस प्रोसेस में आयोग जो यहाँ पे विभाग लगी हुई है, तो बोर्ड को अब जो है कि जिम्मेदारी की दी गई है, तो बोर्ड जितना जल्द क्या प्रोसेस करके देती है विभाग को, उतना ही जल्द जो है कि विभाग आपको बताएगी कि क्या कुछ आगे हो रहा है। मुझे उम्मीद नहीं कि जो पुरानी बहाली है वो आपका आप क्लियर हो पाएगा और फिर से नए सिरे से ही आपको आवेदन देना होगा, ऐसा पूरा यहाँ पे लग रहा है। तो यही अपडेट था और भी जो आएगा हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। एग्ज़ाम का भी तैयारी में लगे रहें, जितने भी कैंडिडेट पहले सत्रह सौ सड़सठ अमीन दिए थे तो उसी पैटर्न के आसपास ये भी होगा, थोड़ा बहुत चेंजेज होने की संभावनाएँ हैं। टेक्निकल, टेक्निकल देखिए, टेक्निकल ना होने की संभावना है, यहाँ पे मैथ मैक्सिमम पोर्शन होने की संभावना है। हालांकि आप लोग वेट करें, जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा नोटिफिकेशन का वेट करें, और जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा जो बीसीसी जारी करेगी उसके बाद ही पता चलेगा एग्जाम सिलेबस का। तो फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में। उम्मीद है कि आपका बहुत जल्द ही जो भी प्रोसेस होगा पुराने वाले या नई वाले आपको जल्द आपको देखने को मिलेगा। धन्यवाद।